Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं Ergogenic Aids यानी कि पेशी प्रभाव साधन के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ। दोस्तों, आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करती रहूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। दोस्तों ये एंड दोस्तों आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं Physical Education से रिलेटेड, तो दोस्तों मेरे चैनल पे सभी वीडियोज को सिलेबस के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं Ergogenic Aids क्या होता है। दोस्तों Ergogenic Aids यानी पेशी प्रभाव साधन वे साधन व प्रक्रिया जिससे खिलाड़ी की क्षमता एवं प्रदर्शन में सुधार लाया जाता है, यानी कि ऐसे साधन या क्रिया से है, यानी कि Ergogenic Aids से तात्पर्य ऐसे साधन या क्रिया से है जिसके द्वारा एक खिलाड़ी की पेशियों की ताकत, गति, प्रतिक्रियात्मक समय, सहनशीलता आदि में सुधार लाया जाता है। कहने का तात्पर्य है कि विभिन्न प्रकार के विधियां जिससे खिलाड़ी के प्रदर्शन में सुधार लाया जाए वो Ergogenic Aids कहलाता है। जैसे कि दूसरे शब्दों में ये भी कह सकते हैं कि वे पदार्थ, भोजन व प्रशिक्षण के तरीके जिससे जो, जो ऊर्जा के उत्पादन एंड प्रयोग या पुनः प्राप्ति, पुनः शक्ति प्राप्ति को बढ़ाते हैं, Ergogenic Aids कहलाते हैं। यानी कि वास्तव में Ergogenic Aids जो है कोई भी बाहरी पदार्थ जो खेल प्रदर्शन को बढ़ाते हैं या शारीरिक व्यायाम को सरल बनाते हैं, Ergogenic Aids कहलाते हैं। इन एड्स में एक खिलाड़ी की ताकत, सहनशीलता आदि में सुधार होता है। यह पेशी प्रभाव साधन शरीर के यानी Ergogenic Aids शरीर की क्रियात्मक क्षमता को प्रभावित कर प्रदर्शन में सुधार लाता है और मनोवैज्ञानिक अवरोधों को दूर करता है और प्रदर्शन पर प्रभाव डालता है तथा प्रशिक्षण एवं प्रतियोगिता के उपरांत क्षतिपूर्ति की गति को बढ़ाता है। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट में यह डाउट रहता है कि क्या ये Ergogenic Aids doping ही है या ये अलग से है। तो दोस्तों doping भी Ergogenic Aids के अंतर्गत आता है, बट doping और Ergogenic Aids में यह अंतर है कि doping में गलत तरीके से लिया जाता है और Ergogenic Aids में हम भोजन के द्वारा या प्रशिक्षण के दौरान या बहुत सारे पदार्थ जो लीगल तरीके से लिया जाता है और जो doping होता है इनलीगल तरीके से लिया जाता है। यानी कि जो doping होता है वो गलत तरीके से अपने प्रदर्शन में बढ़ा करके खेल प्रदर्शन को अच्छा तरीके से, यानी जो खिलाड़ी खेलने जा रहा है वो अपने खेल में अच्छा प्रदर्शन के लिए गलत तरीके से गलत साधनों का प्रयोग करके अपने प्रदर्शन को बढ़ाता है, वो doping के अंतर्गत आता है। जिस जो वे पदार्थ, वे प्रतिबंधित पदार्थ यानी वे पदार्थ जो आईओसी यानी International Olympic Committee and WADA World Anti Doping Committee के द्वारा वे पदार्थ प्रतिबंधित होते हैं, वे पदार्थ डोपिंग के अंतर्गत आते हैं। जबकि हमारे Ergogenic Aids के अंतर्गत वे साधन व प्रक्रिया जिससे हमारे खिलाड़ी की क्षमता और प्रदर्शन क्षमता में सुधार लाया जाता है, चाहे वे यानी कि वे पदार्थ या भोजन व प्रशिक्षण जिसके तरीके से हमारी ऊर्जा के उत्पादन यानी हमारे पुनः शक्ति प्राप्ति को बढ़ाते हैं, हमारे प्रदर्शन में सुधार लाते हैं, हमारे पेशियों की ताकत, गति गति, क्षतिपूर्ति, सहनशीलता, प्रतिक्रियात्मक समय, इन सबको बढ़ाने में मदद करते हैं या बढ़ाया जाता है या सुधार लाया जाता है, वही हमारा Ergogenic Aids होता है। इसके द्वारा दोस्तों हमारी पेशी तंतुओं पर प्रभाव पड़ता है, जैसे कि पेशी तंतुओं सीधे सीधे इस पर इसका पेशियों पर तंतुओं पर प्रभाव पड़ता है। जैसे कि पेशी तंतुओं के बारे में मैंने मांसपेशी वाले वीडियो में बताया है कि पेशी तंतुएं यानी कि पेशी फाइबर्स हमारे मसल फाइबर दो टाइप्स के होते हैं, एक रेड मसल फाइबर, एक white muscle fibre. Red muscle fibre जो होता है वो स्लो ट्विस्ट होता है, यानी धीरे धीरे ट्विस्ट होता है। सहनशीलता वाले खेलों में ज़्यादा समय की क्रियाओं में ये काम करते हैं। एंड जो व्हाइट मसल फाइबर होते हैं वे फास्ट ट्विस्ट होते हैं, यानी वे कम समय की क्रियाओं में यानी कि ज़्यादा स्पीड वाले क्रियाओं की में ज़्यादा वर्क करते हैं। तो इन पेशियों यानी red muscle fibre, white muscle fibre, इन पेशियों पर ये सीधा सीधा प्रभाव डालता है। इसी इसका Ergogenic Aids का नाम ही है पेशी प्रभाव साधन, जो हमारे पेशियों की कार्यक्षमता में सुधार करे और ये हमारे हृदय, रक्त परिसंचरण तंत्र पर प्रभाव डालता है, श्वसन तंत्र पर प्रभाव डालता है, सीएनएस यानी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पर प्रभाव डालता है। एंड ये इस आधार पर हम कह सकते हैं दोस्तों कि यह हमारे क्रिया क्षमता को प्रभावित करता है, मनोवैज्ञानिक अवरोधों को दूर करता है और प्रशिक्षण और प्रतियोगिता के उपरांत क्षतिपूर्ति यानी रिकवरी टाइम को कम करता है, उसी समय को कम करता है। तो इस आधार पर दोस्तों Ergogenic Aids को Ergogenic Aids के अंतर्गत खेल मनोवैज्ञानिकों ने इसको पांच भागों में डिवाइड किया है। ये पांच भाग कौन कौन से हैं? पहला है न्यूट्रिशनल एड यानी पोषण साध्य, दूसरा है फिजियोलॉजिकल एड्स यानी शरीर क्रियात्मक साध्य, तीसरा है साइकोलॉजिकल एड्स यानी मनोवैज्ञानिक साध्य, चौथा है मैकेनिकल एड्स यानी यांत्रिक साधन, पांचवा है फार्माकोलॉजिकल एड्स यानी औषधीय साधन। दोस्तों न्यूट्रिशनल एड में कौन कौन सा आता है? न्यूट्रिशनल एड में आता है पोषण साध्य। न्यूट्रिशनल एड यानी कि पोषण साध्य में आता है कार्बोहाइड्रेट लोडिंग्स, प्रोटीन, अमीनो अम्ल, विटामिन्स, खनिज लवण, sodium bicarbonate, dietary supplement, sports drink, caffeine, इन सब चीज़ों से हमें खिलाड़ी की पेशी क्षमता या प्रदर्शन क्षमता को सुधार लाया जाता है। एंड दूसरा है फिजियोलॉजिकल एड्स यानी शारीरिक क्रियात्मक साधन। शारीरिक क्रियात्मक साधन में क्या क्या हो सकता है? जो हम प्रशिक्षण करते हैं, जो हम क्रिया प्रतिक्रिया करते हैं, जैसे कि ऊंचाई पर हम प्रशिक्षण करते हैं। तो दोस्तों अधिक ऊंचाई पर प्रशिक्षण को हम एक्लेमेटाइजेशन भी कहते हैं। इसके बारे में एक अलग से वीडियो बना दूंगी कि एक्लेमेटाइजेशन होता क्या है दोस्तों। एंड इसके अंतर्गत ब्लड doping आता है, हर्बल दवाइयाँ आती हैं, एंड एक्यूपंचर आता है। एक्यूपंचर यानी कि यह हमारे तंत्रिकाओं को एक्टिव कर देता है। एंड फिजियोथेरेपी आता है। जितने भी फिजियोथेरेपी इसके अंतर्गत मैंने बताया है, चाहे वो सोना बात हो, अल्ट्रावायलेट रेंज हो, इलेक्ट्रोथेरेपी हो, एंड हाइड्रोथेरेपी जो जल चिकित्सा हो, गर्म पानी की चिकित्सा हो, ठंडे पानी की चिकित्सा हो, एंड खेल मालिश आता है, सोना बाथ आता है, वार्म अप क्रिया, कंडीशनिंग, अल्ट्रावायलेट रेंज, ईपीओ, ये ईपीओ हीमोग्लोबिन की क्षमता को बढ़ा देता है। जो भी हम यानी कि फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल मतलब होता है शरीर क्रियात्मक, यानी कि शरीर संबंधी जो भी हम क्रियाएं करते हैं, व्यायाम करते हैं और फिजियोथेरेपी करते हैं, मतलब जो भी हम अब शरीर से क्रियात्मक रूप से प्रशिक्षण करते हैं, व्यायाम करते हैं, सभी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। उसके द्वारा हम जो अपने पेशियों में या पेशी साधन में जो हमारी मांसपेशी है या हमारे शरीर की जो कार्य क्षमता है उसको बढ़ाने का या सुधारने का कार्य करते हैं, वो इसके अंतर्गत आता है। तीसरा है साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल साधन। साइकोलॉजिकल साधन यानी कि मनोवैज्ञानिक साधन में ये प्रदर्शन बढ़ाने वाली प्रतिभागी को चीयर्स करना कहते हैं। चीयर्स यानी कि जैसे हम ऑडियंस हैं, किसी के प्रदर्शन को देख करके हम उसको तालियां बजा रहे हैं, क्लैपिंग कर रहे हैं, एक प्रकार का वो भी प्रदर्शन में बढ़ावा देता है, एक आत्मविश्वास जागृत करता है। ये भी Ergogenic Aids के अंतर्गत आएगा। जैसे कि हिप्नोसिस यानी कि खिलाड़ी को सम्मोहित करना, एक होता है सजेशन यानी सलाह देना, रिहर्सल करना, किसी कार्य को करने से पहले उसका प्रैक्टिस करना, चीयरिंग तालियां करना, क्लैपिंग करना, इमेजरी, मोटिवेशन, म्यूजिक, रिलैक्सेशन, ये सभी क्रियाएं हमारे मनोवैज्ञानिक रूप से हमको आत्मविश्वास देते हैं, हमारे कॉन्फिडेंस को बढ़ाते हैं, जिससे हमारी क्षमता में इन्हेंस होता है, बढ़ावा मिलता है।
चौथा है मैकेनिकल एड्स यानी यांत्रिकी साधन। यानी कि दोस्तों जब आप खेल खेलते हैं या कोई एक्टिविटी करते हैं या गेम खेल रहे हैं तो उस वक्त आप कौन कौन से ऐसे यांत्रिक साधन का प्रयोग करेंगे, चीजों का प्रयोग करेंगे कि आपके खेल को प्रदर्शन में क्षमता को बढ़ा सके। ठीक है, जैसे कि आप ऐसे स्पोर्ट्स शूज का प्रयोग करेंगे जो आपके लिए कंफर्टेबल हो, ऐसे ड्रेसेस का प्रयोग करेंगे, स्विमिंग पूल का, स्विमिंग सूट का प्रयोग करेंगे, यदि स्विमिंग कर रहे हैं तो स्विमिंग सूट पहनेंगे, वाटर प्रशिक्षण कैसे लेना है, रनिंग शूज कैसा होगा, पैराशूट कैसे होगा, हाई एल्टीट्यूड पर प्रशिक्षण, एक्वा प्रशिक्षण, पानी के अंदर प्रशिक्षण, ट्रेडमिल आदि। हाइपो हाइपोक्सिक ट्रेनिंग यानी कि हाइपोक्सिक ट्रेनिंग में क्या होता है कि ओटी की O2 की मात्रा कम करके प्रशिक्षण करवाना, डाउन हिल रनिंग यानी ऊंचाई से नीचे की तरफ दौड़ना, अप हिल रनिंग यानी नीचे से ऊंचाई की तरफ दौड़ना, खेल उपकरण, ये सभी आते हैं आपके यांत्रिकी साधन में। एंड पांचवा है फार्माकोलॉजिकल एड्स यानी औषधीय साधन। औषधीय साधन जो आपके डोपिंग के अंतर्गत भी आते हैं ये सब, जैसे कि amphetamine, anabolic steroid, beta blocker, caffeine, protein supplements, sodium bicarbonate, creatine, creatine monohydrate, salbutamol, ये सभी पदार्थ औषधि साध्य के अंतर्गत आते हैं एंड ये डोपिंग के अंतर्गत भी आता है। एंड दोस्तों इन सभी पदार्थ जो औषधि साध्य के अंतर्गत आते हैं, एम्फेटामाइन से लेकर ये सब, इन सभी पदार्थों के बारे में डोपिंग के अंतर्गत सभी के बारे में डिटेल में बताई हूँ, कौन किस चीज में काम आता है, क्या करता है। तो दोस्तों उन सब वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था Ergogenic Aids के बारे में। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा एंड इतना काफ़ी है आपके एग्जाम्स के लिए। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके। दोस्तों जो भी आपके मन में डाउट होगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं उसे पूरा करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों अब मैं एमसीक्यू क्वेश्चंस भी लाऊंगी आपके प्रैक्टिस सेट के लिए, प्रैक्टिस लगाने के लिए, जिससे कि आप अपने नॉलेज को चेक कर सकें। तो दोस्तों कल से एमसीक्यूज भी आएगा एंड थ्योरिकल भी होगा, एक वीडियो थ्योरिकल की, एक एमसीक्यूज की, इस तरह से अब रोजाना वीडियोज आएंगे दोस्तों। तो दोस्तों दोनों तरह से आपके थ्योरिकल एंड एमसीक्यूज दोनों कंप्लीट होते रहेंगे। बस आप मेरे चैनल पे रेगुलर बने रहिए और दोस्तों तक भी शेयर करते रहिए। एंड दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।